दर्शकों, आज हम इस वक्त जंतर मंतर दिल्ली में हैं और यहाँ पूरे देश से लोग अपने हकों अधिकारों के लिए यहाँ लड़ने आते हैं। यहाँ से वो अपनी मांग उठाते हैं और अपने हकों अधिकारों के लिए लगातार वो यहाँ से संघर्ष करते हैं। ऐसा ही एक समूह हमारे बीच इस वक्त है। ये सभी लोग आकाशवाणी के Casual Announcer Compere हैं। ये आज यहाँ पर अपने हकों अधिकारों के लिए लड़ने आए हुए हैं। ये यहाँ उसकी मांग करने आए हुए हैं। लगातार ये अपने अधिकारों के लिए संघर्ष कर रहे हैं। हम बात संविधान की करते हैं क्योंकि संविधान के अनुसार ही हम लोग अपने हक और अधिकार पाते हैं। और जब संविधान की बात आती है तो हमें और तमाम पूरी जनता को संविधान की कितनी जानकारी है, ये भी एक सवाल उठता है। यहाँ पर जितने लोग मौजूद हैं, हम उनसे जानना चाहेंगे कि आम लोगों के बीच संविधान की जानकारी कितनी ज़्यादा है या आज भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको संविधान से प्रदत्त अधिकारों की जानकारी नहीं है और जानकारी नहीं होने की वजह से वो लोग अपने हक और अधिकार के लिए न लड़ पाते हैं और न ही उन्हें उनके हक अधिकार मिल पाते हैं। हम सबसे पहले मनोज पाठक जी हैं जो कि पटना से हैं, बिहार से। हम उनसे जानना चाहेंगे, क्या आपको लगता है कि ये जो देश है संविधान को पूरी तरह से समझ पाया है, अपने हक अधिकारों को समझ पाया है?
अभी भी बहुत अशिक्षा है और लोग धीरे धीरे अब शिक्षित होते चले जा रहे हैं, लेकिन फिर भी एक बहुत अजीब सी स्थिति है कि अभी भी हमारा संविधान क्या है, इसका प्रस्तावना क्या है और इसमें किन किन अधिकारों को दिया गया है आम जनता के लिए, इसको अभी भी बहुत से लोग नहीं समझ पाते हैं। और ना चेष्टा ऐसी की गई है या ना कभी ऐसा एडुकेशन में कभी कोई चीज़ें शामिल की गई हैं, क्योंकि कोई भी रिफॉर्मेशन होता है, कोई भी जानकारी मिलती है तभी जब आदमी एडुकेशनल बैकग्राउंड से मजबूत होता है, साउंड होता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि हमारे पढ़ाई लिखाई में, स्कूल्स में, कॉलेजेस में इसकी जानकारी होनी चाहिए। अब जितने एडवोकेट्स हैं वो तो पढ़ लेते हैं, लेकिन हमारे स्कूल में इसकी शिक्षा पद्धति में थोड़ी बहुत जानकारियाँ दी जाती हैं, उसके बाद अधिकारों की बात एकदम गौण कर दी जाती हैं, क्योंकि लोग अगर जागृत हो जाएंगे तो फिर मुश्किल हो जाएगा।
जी, लोग अगर जागृत हो जाएंगे तो मुश्किल हो जाएगी, ये अजीब सी बात है। लोग जागृत हो जाएंगे तो किसको मुश्किल हो जाएगी? अगर लोगों को उनके अधिकार हक मिल जाएंगे तो आखिर किसके लिए दिक्कत खड़ी हो सकती है? क्या कहना चाहेंगे? शिमला से हमारे साथ करताब जी हैं।
जी, मैं तो यही कहना चाहूँगा कि संविधान हमारे लिए एक ऐसी किताब है जो हमारे अधिकारों की ना सिर्फ रक्षा करती है बल्कि हमारे हकों के बारे में भी और हमारे जो है ना कर्तव्यों के बारे में भी, दोनों तरह की परिभाषाएं हमें देती है। लेकिन यहाँ समझने की बात यह है, या जो आज तक समाज हमारा देश जो आगे बढ़ पाया है, उसमें हम ये देखते हैं कि हालांकि पढ़ा लिखा समाज भी हमारा हो गया है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं उसके प्रयोग पे, उसको उस पर अमल करने में हम कहीं ना कहीं पीछे हैं। हमें कहीं ना कहीं एक अजीब सा झिझक है, या यूँ कह सकते हैं कि हमें वो अभ्यास नहीं है कि हम अपने अधिकारों के प्रति जो है ना एक ज़ोरदार आवाज़ उठा के उनको हासिल करने के लिए जो है ना कहीं आगे आएँ। इसमें मैं देखता हूँ कि काफ़ी कमी है, इवन पढ़े लिखे समाज में भी हम ये देख रहे हैं। लेकिन जहाँ तक आपका सवाल था कि कौन इससे परेशान होंगे, तो वो तबका परेशान होगा जो हमें मतलब कि एक तरह से अनपढ़ समझता है या हमें इग्नोरेंट समझता है और हमारे जो है ना हकों को दबाने की कोशिश करता है और अपने जो है ना अधिक अपने जो है ना स्वार्थ को जो है ना कहीं ना कहीं जो है ना तवज्जो देते हुए हमें इग्नोर करता है। तो उन लोगों को ज़रूर इससे जो है ना दिक्कत होती है जब पढ़े लिखे समाज जो है ना आगे अपने अधिकारों के प्रति सामने आएगा।
जी, जिसको अधिकार नहीं मिले हैं, अगर वो सामने आता है, अपने अधिकारों के लिए लेकर लड़ता है, तो किसको तकलीफ हो सकती है? क्या कहना चाहेंगे? नितिन वाघमारे हैं, आप वकील भी हैं, एडवोकेट हैं, आप क्या कहना चाहेंगे? आप बीड़ महाराष्ट्र से हैं।
संविधान के जो मेकर है, कॉन्स्टिट्यूशन मेकर डॉक्टर भीमराव रामजी अम्बेडकर, जिन्होंने संविधान बनाया, उनका ऐसा कहना था कि ये संविधान अपने आप में एक सर्वश्रेष्ठ ऐसा कानून है, ग्रंथ है। अगर इसे सही तरीके से इम्प्लीमेंट किया जाए तो इसकी श्रेष्ठता प्रूव हो सकती है, लेकिन अगर इसे नहीं सर्वश्रेष्ठता से अप्लाई किया गया, इम्प्लीमेंट किया गया, तो शायद ये संविधान बेकामी हो जाएगा, ऐसा उनका कहना था। सही मायने में अगर आज देखा जाए तो संविधान के बारे में जितनी जागरूकता होनी चाहिए कि संविधान आखिर कहता क्या है, जस्टिस, इक्विटी और फ्रेटर्निटी के बारे में कहता है, समता, स्वातंत्र्य और बंधुभाव। हमें पहले तो ये इसको पकड़ कर चलना होगा कि हमें समता प्रस्थापित करनी होगी, बंधुभाव प्रस्थापित करनी होगी और न्याय जो आखिरी तबका है उन्हें जस्टिस मिलना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है और संविधान का ढांचा यही कहता है। तो इसके लिए जो है तो हमें अपने तौर पर भी कुछ ऐसी बातें करनी चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये संविधान पहुंचे और उन्हें अपने अधिकारों के हक के बारे में जागरूक किया जाए।
जी, एक मेरा जो सवाल था कि किसको तकलीफ हो सकती है, क्या वो शोषक वर्ग अभी भी यहाँ पर मौजूद है जिसको दिक्कत होती है कि लोगों को उनके संवैधानिक हक अधिकार मिल जाएंगे?
हाँ, संविधान ने तो गारंटी दी है, जो फंडामेंटल राइट्स है संविधान के तहत उन्होंने तो दिया है, गारंटी दिया है कि आपके राइट्स उन्होंने सेफगार्ड किए, लेकिन कुछ ऐसा वर्ग यहाँ पर है जो अपने आप को फिर भी संविधान से परे समझता है और एक शोषण व्यवस्था यहाँ निर्माण करता है और उसी तहत एक जो इन्फीरियर वर्ग है वो इस शोषण का शिकार हो गया है। सुपीरियरिटी इन्फीरियरिटी इसमें आ गई है और इसी तरह से ये संविधान को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ना पहुंचा जाए, इसके बारे में ये जागरूक रहते हैं लोग।
जी, वो जागरूक रहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक संविधान ना पहुंचे, लेकिन हम जागरूक रहते हैं इस बात को लेकर कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये संविधान पहुंचे। समीर गोस्वामी है आप छतरपुर मध्य प्रदेश से। समीर, क्या कहना चाहेंगे आप इस बारे में कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक संविधान पहुंचे, इसके लिए क्या किया जाना चाहिए?
ऐसा है कि सबसे ज़रूरी है कि जो शिक्षा है उसमें संविधान को पढ़ाना अनिवार्य करना चाहिए। कबीर के दोहे पढ़ाए जाते हैं, कहानियाँ पढ़ाई जाती हैं अच्छे कहानीकारों की, लेकिन संविधान कहीं नहीं पढ़ाया जाता। संविधान हम धीरे धीरे बढ़ते हैं तब समझते हैं हमारे अधिकार क्या हैं और कर्तव्य भी क्या है संवैधानिक रूप से। तो जो आप पहले बात कर रहे थे कि एक विशेष वर्ग है वो नहीं चाहता कि हम संवैधानिक रूप से परिपक्व हों और उसकी समझ हमारे पास आए और हम अपनी हक की लड़ाई के लिए उनके सामने खड़े हों, क्योंकि उनका जो शोषण का अधिकार है वो ख़त्म हो जाएगा अगर हमें कानून का ज्ञान हो गया, हमें अपनी संविधान का ज्ञान हो गया। लेकिन हमें एक आवाज़ इस चीज़ के लिए बुलंद ज़रूर करनी चाहिए कि कक्षा 5वीं से या 6वीं से जब भी एक बच्चा पढ़ना शुरू करता है तो उसको शनि शनि ये बताना चाहिए कि उसके अधिकार क्या हैं, उसके कर्तव्य क्या है, संविधान क्या कहता है, संविधान की फलानी धारा क्या कहती है, ताकि उसको इस चीज़ का शुरू से ज्ञान हो कि वो जो कर रहा है सही कर रहा है या गलत कर रहा है, क्या वो शोषित तो नहीं हो रहा है, क्योंकि शोषित होना भी अपने आप में एक बहुत बड़ा क्राइम है। ठीक है, तो इस चीज़ को एजुकेशन सिस्टम से ही हम सुधार सकते हैं, बाकी अवेयरनेस प्रोग्राम इसके लिए कुछ भी नहीं कर सकते।
जी, यानी कि शिक्षा में हमें संविधान शामिल करना होगा। शिक्षा में अगर संविधान शामिल करते हैं तो आमतौर पर कहा जाता है कि बहुत ही कठिन भाषा होती है संविधान की, सभी के समझ में नहीं आती और इसी का फायदा वकील उठाते हैं। क्या आप इस बात से सहमत हैं? क्या आपको लगता है कि संविधान की भाषा सरल होनी चाहिए या संविधान सरल भाषा में पहुंचना चाहिए लोगों तक?
जी बिल्कुल, संविधान की भाषा सरल होनी चाहिए और संविधान सभी तक पहुंचना चाहिए। जब हमारे देश में संविधान लागू हुआ और इसको बनाया, हम बड़े गर्व से कह सकते हैं कि बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर ने जो इस संविधान की रचना की और इतने बड़े लोकतांत्रिक देश के लिए लिखित संविधान बनाया और ये सोच के बनाया कि देश के हमारे जो गरीब तबका है इसको पूरी तरह से इसका फ़ायदा हो। लेकिन आज भी जैसा कि समीर जी ने कहा कि कुछ लोग हैं जो इसको फ़ायदा पहुंचाने नहीं देना चाहते, वो अपना शोषण ही करना चाहते हैं। तो हमारा तो यही कहना है कि पढ़ाई में और शिक्षा में छोटे ही क्लासों से इसको लागू करें, जिससे आगे सबको इसके बारे में जानकारी हो और अपने अधिकारों को पूरा समझ सकें और उसको प्राप्त कर सकें। और इसी पर मैं उन लोगों को जो हमारा शोषण कर रहे हैं दो लाइनें कहना चाहूँगा
बिल्कुल, और आपको बता दें दर्शकों, आनंद मिश्रा है ये कानपुर से, उत्तर प्रदेश से। जी, दो लाइनें इनकी बहुत फेमस होती हैं। जी बताएं।
कि हमें अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, हमारी नाव वहीं डूबी जहाँ पानी बहुत कम था।
बहुत कम और अगर ये पानी सचमुच कम है और फिर भी नैया डूब रही है तो सोचने की बात है। अनिल गुप्ता है, आप गोरखपुर से हैं, उत्तर प्रदेश से, आप वकील भी हैं, आप खुद एडवोकेट हैं। मैंने थोड़ी देर पहले कहा था कि संविधान की भाषा कठिन है, गूढ़ है, इसलिए वकील इसका फायदा उठाते हैं। क्या ये सच है आपको लगता है?
सच भी है, नहीं भी सच है। <laughs> ये संविधान की भाषा, हमारी गला थोड़ा सा खराब है, माफ़ कीजिएगा। संविधान की भाषा और सरल होनी चाहिए। और जहाँ तक आम जनता में इसको मुहैया कराने की बात है तो इसको प्राइमरी पाठशाला से लेके ऊपर तक की कक्षाओं में कम से कम इंटर तक तो पढ़ाया ही जाना चाहिए। आज हमारे शिक्षा के परिवेश में मात्र ये जनरल नॉलेज के तौर पर ही इसको स्टूडेंट्स पढ़ते हैं और जानकारी हासिल करते हैं। हम अपने समाज से अपने अधिकारों के प्रति तो जागरूक रहना चाहते हैं कि हमारे क्या क्या राइट्स हैं, लेकिन अपने ड्यूटीज़ के बारे में कोई नहीं कहता कि हमारे समाज के प्रति, हमारे देश के प्रति हमारा ये कर्तव्य भी है, हमको ये करना चाहिए, हमको ऐसे करना चाहिए। लेकिन हम अपने अधिकारों की बात अधिक करते हैं और कर्तव्यों को कम निभाते हैं। तो हमारा निवेदन यही है कि प्राइमरी पाठशाला से लेके कम से कम इंटर तक इसको, संविधान को जरूर पढ़ाना चाहिए। कुछ न कुछ हिस्सा जरूर इम्पोर्टेंट कर देना, कंपलसरी कर देना कि समाज में संविधान के बारे में लोग जाने, अपने अधिकारों के बारे में जाने, अपने कर्तव्यों के बारे में जाने। आज हम जंतर मंतर पर उपस्थित हुए हैं और देश के कोने कोने से लोग आए हुए हैं। क्यों?
बात यही है कि जो जाग जाता है वो अपने अधिकार को पाता है और उसके लिए संघर्ष भी करता है। क्या कहना चाहेंगे? अतुल श्रीवास्तव हैं, सागर मध्य प्रदेश से। जी
देखिए, जहाँ तक संविधान की बात है तो बाबा साहब ने संविधान रचा, उसमें हर वर्ग के आदमी के लिए व्यवस्था की गई, हर तरह का उसमें उपचार किया गया। लेकिन ये बात हर किसी को आम तरीके से नहीं मालूम होती है। जैसे कि आपने बात की पढ़ा लिखा होना, पढ़ा लिखा होना अलग बात है, नाम लिख लेना, बोर्ड पढ़ लेना, लेकिन शिक्षित होना सही मायने में ये अलग बात है। तो हमें समाज को शिक्षित करना होगा, हमें शिक्षित होना होगा। जब हम जान पाएंगे कि संविधान में हमारे लिए क्या व्यवस्था है और हम किस तरह से देश को बदल सकते हैं, अपने आप को बदल सकते हैं। और मैं तो ये कहता हूँ कि संविधान का उद्देश्य यही है कि हर वर्ग के, हर धर्म के जो आखिरी पंक्ति का जो आखिरी व्यक्ति है, उस तक अगर हमें सहायता नहीं पहुंच पा रही है, लाभ नहीं पहुंच पा रहा है, तो हमारा फिर जागरूक होना व्यर्थ है। तो मेरा तो यही मतलब कहने का है कि पढ़ा लिखा होना अलग है, लेकिन हर व्यक्ति को शिक्षित होना अनिवार्य है और शिक्षित होना चाहिए।
बिल्कुल, और संविधान की साक्षरता उससे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर संवैधानिक रूप से अगर आप साक्षर हैं तो निश्चित रूप से अपने हक अधिकार को पा सकते हैं। महिलाओं से की बात जब भी होती है तो महिलाओं के साथ बहुत ज़्यादा प्रताड़ना हर क्षेत्र में होती रही है। बहुत दिनों बाद उन्हें संविधान के तार है वो मिल पाए हैं। आज भी बहुत सारी महिलाएं उन अधिकारों से वंचित है। क्या कहना चाहेंगे आप संविधान के बारे में?
मैं आकाशवाणी नागपुर केंद्र से हूँ।
मैं संविधान लिखा निर्माता हमारे जो डॉक्टर परम पूज्य बाबा साहब अम्बेडकर है, भारत रत्न, उनको कितनी उपाधि से हम नवाजे कम ही है, जिन्हें तो पूरी दुनिया जानती है सिंबल ऑफ नॉलेज से। और बाबा साहब का लिखा जो संविधान है वो हमारे ही लिए, हमारे ही देश के लिए नहीं तो पूरी दुनिया के लिए है। मतलब राष्ट्रपति से लेकर एक मजदूर काम वाला जो लेबर होता है वहाँ तक संविधान में सभी के लिए कुछ ना कुछ लिखा है। बस उसको हम समझ नहीं पाते हैं, हम में अज्ञानता है, हम में उसमें नॉलेज कम है, क्या हमारा संवैधानिक हक है। उसी के बाद हम कहना चाहेंगे महिला, आज हम जो यहाँ बैठी है इसका पूरा श्रेय जाता है संविधान में लिखे हुए बाबा साहब ने हमारे लिए जो हक लिखे हैं। जैसे कि महिलाओं के लिए, हाँ, प्रेगनेंसी में जो तकलीफ़ें होती है वो बाबा साहब ने हमारे लिए जो कार्य करके रखा है, एक तो 8 घंटा ड्यूटी सभी के लिए करके रखे हैं, वो घंटे डिसाइड किए हुए हैं। उसके बाद में हमको जो बच्चा छोटा रहता है उसको छोड़ के जाना पड़ता है तो मेटर्निटी लीव मिलती है। इसके भी लिए हम पूरी महिलाएं उनको तहे दिल से धन्यवाद कहेंगे। धन्यवाद कहना ये शब्द तो बहुत छोटा है, लेकिन हम मानते हैं दिल से कि आज हम यहाँ पे ये पुरुष जाति की पूरी लाइन में जो बैठे हैं इसका पूरा श्रेय जाता है डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर को, जिन्होंने कि संविधान को निर्माण किया है।
जी जी, तो हम यहाँ पर बात वहीं पर आती है कि संविधान की जो भाषा है वो सरल रूप से सामान्य भाषा में और उस तरह से प्रस्तुत की जाए आम लोगों के बीच में जो आसानी से ग्रहण की जा सके। एक बात देखी जाती है, आप लोग जी नितिन जो कुछ कहना चाह रहे हैं, मैं आपके पास आ रहा हूँ। एक बात ये कही जाती है कि जब फिल्में होती है, फिल्में बहुत चाव से लोग देखते हैं, सीरियल्स बहुत चाव से देखते हैं, बहुत टीवी पर ये बहुत सारी बातें आती है। संविधान से संबंधित यहाँ पर ना कोई फिल्म बनती है ना कोई टीवी सीरियल होता है। क्या कहना चाहेंगे, अगर इस प्रकार का कोई प्रयास हो तो क्या इसमें सफलता मिल सकती है? क्या कहना चाहेंगे नितिन जी?
ज़रूर मिल सकती है, क्योंकि लोग चाहते हैं कि वो एजुकेट बने। अभी जो आपने कहा कि वकील तो चाहते हैं कि संविधान के बारे में जागरूकता ना हो, ऐसा नहीं है। जितनी ज़्यादा संविधान के बारे में जागरूकता होगी, क्योंकि संविधान का बैकबोन है फंडामेंटल राइट्स, वो आत्मा है संविधान के, और फंडामेंटल राइट्स के बारे में जितने लोग जागरूक हो जाएंगे उतने लोग अपने अधिकारों के लिए लड़ेंगे। शायद वो इंडिविजुअल लेवल पर लड़ेंगे या फिर जुडिशियली लड़ेंगे, न्यायिक व्यवस्था में जाकर लड़ेंगे। और न्यायिक व्यवस्था में जितने लोग जाएंगे वो तो वकील के पास ही जाएंगे ना, तो उनका जागरूक होना भी ज़रूरी है कि उस द्वारा उस हिसाब से उनमें अगर जागरूकता आ जाए तो ये जो कुछ शोषण हो रहा है वो बंद हो सकता है। और दूसरी बात कि इसे आपने जैसा कहा कि लोग बड़े चाव से सीरियल देखते हैं, फिल्में देखते हैं, संविधान के बारे में जागरूकता लाने के लिए भी ऐसे सीरियल्स लाए जाए। आपने जो कहा कि संविधान की भाषा बहुत कठिन है, ऐसा नहीं है। संविधान प्रादेशिक भाषा में भी उपलब्ध है, मराठी में उपलब्ध है, हिंदी में उपलब्ध है। अगर आप संविधान को ठीक तरह से पढ़ते हो तो आपको सर्वसाधारणपणे समझ में आ जाता है कि संविधान क्या कहता है।
शिक्षित बनो, संगठित हो जाओ और संघर्ष करो, जो बाबा साहब का मूल मंत्र है। संविधान भी वही कहता है, शिक्षित बनो, संगठित रहो और संघर्ष करो। तो ये संविधान से हमें सीख मिलती है, बहुत ही आसान है समझने के लिए, लेकिन लोगों की भी उसमें दिलचस्पी उतनी ही रहनी चाहिए।
यानी दिलचस्पी पैदा करना आवश्यक है। रेहान, क्या कहना चाहेंगे? रेहान है बैतूल से। जी
श्रीमान, मेरा ये कहना है कि हम जिस सिस्टम में अभी सांस ले रहे हैं वहाँ अगर हमें संविधान की जानकारी भी है तो आज हम यहाँ जंतर मंतर पे बैठे हैं, हमें संविधान की जानकारी है लेकिन फिर भी लड़ रहे हैं, लेकिन हमें वो सिस्टम हमको हमारा हक नहीं दे रहा। तो उसके लिए क्या ऐसे प्रयत्न किए जाएं कि हमें अपना संविधान भी अपनाने को मिले और हमें अपना हक भी मिले और हम उसमें सांस ले सकें। ऐसा कौन सा सिस्टम है जो हमें संविधान को दिलाने में हमारी मदद करेगा?
जी जी जी, कौन सा सिस्टम है जो हमें इसके लिए मदद करेगा, क्या कहना चाहेंगे? नरेश सिंह दुबे हैं, ये बालाघाट मध्य प्रदेश से। जी
जी, मैं संविधान के बारे में ये कहना चाहता हूँ कि डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर ने जो संविधान बनाया था, वहाँ पर उन्होंने सब जितने भी लोग हैं इस देश के नागरिक हैं, उनके हितों के लिए ये संविधान बनाया है। कड़ी के शुरुआत से कड़ी के अंत तक किसी भी व्यक्ति के अधिकारों का हनन न हो, इसलिए उन्होंने मूल कर्तव्य और अधिकार बनाए थे, जिसमें कानूनी धाराएं भी शामिल हैं, कानूनी अधिकार भी शामिल है। आज इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि जब हमें अधिकार मिले हैं, हमें रोज़गार पाने का अधिकार मिला हुआ है, तो आज हमारे ही अधिकार को किस नियम के तहत दबाया जाता है? आज हम जंतर मंतर पर धरना देने आए हुए हैं। आकाशवाणी में हम लोग काम करते हैं, विगत 10 वर्षों से 30 वर्षों से हम लोग काम कर रहे हैं, लेकिन हमारे नियमितकरण के अधिकार सुरक्षित हैं। हमारे रेगुलाइजेशन के लिए सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने आदेश जारी कर दिए हैं, उसके बावजूद भी महानिदेशालय संविधान के कौन से नियम के तहत हमें बांध कर रखना चाहता है, हमारे हक को दबा कर रखना चाहता है। तो संविधान की जानकारी सभी लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल बिल्कुल, यानी कि जी आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
जी, मैं आकाशवाणी वाराणसी से हूँ। मेरा यही कहना है कि जो संविधान के अंतर्गत हमारे जो दायित्व बताए गए हैं, अधिकार बताए गए हैं, उनको जिन शब्दों में लिखा है उसकी भाषा थोड़ी सरल होनी चाहिए, क्योंकि ठीक है हम उनको पढ़ते हैं, याद करते हैं, लेकिन कई बार उसमें छुपी छोटी छोटी बारीकियां जो है वो हमें नहीं पता होती हैं और हम उनमें उलझ के रह जाते हैं। तो जहाँ तक हम अधिकार के लिए भी लड़ते हैं, कर्तव्य भी उसमें शामिल हैं। यहाँ हम अधिकारों की बात ज़रूर कर रहे हैं, लेकिन उसमें हमारे कर्तव्य भी शामिल हैं। और हम यहाँ इसलिए लड़ने खड़े हैं क्योंकि हम अपने कर्तव्य तो निभा रहे हैं, लेकिन अब अपने अधिकार से वंचित हो रहे हैं। तो बस उन अधिकारों के लिए हम यहाँ लड़ रहे हैं और उनके बारे में हमें पूरी जानकारी होनी चाहिए, ये ज़रूरी है।
जी चलिए, बहुत कुछ कहना चाह रहे हैं। जी
जी, मैं आकाशवाणी बरेली से हेडलपाल सिंह। मैं कहना चाहूँगा कि हमारे जो समाचार पत्र हैं उनमें भी समय समय पर इसका एडवर्टाइज, हमारे अधिकारों के प्रति, हमारे अधिकार क्या हैं, हमारे कर्तव्य क्या हैं, उनको भी देते रहना चाहिए। और हमारी जो शिक्षा का स्तर है उसमें प्राथमिक शिक्षा से लेकर के और उच्च शिक्षा तक उसके अनुभवों के लिए बढ़ाते हुए, उसके क्रम को बढ़ाते हुए उनमें प्रकाशित होना चाहिए, जिससे बच्चों की जो छात्र हमारे उनकी जिज्ञासा बढ़े, वो अधिक से अधिक पढ़ने के लिए प्रेरित हों।
बिल्कुल बिल्कुल, धन्यवाद। जी, क्या कहना चाह रहे हैं?
मैं अखिलेश कुमार झा, आकाशवाणी दरभंगा से।
सबसे बड़ी बात है कि जागरूकता के मामले में या किसी भी मामले में हम अपने देश के अंदर देखते हैं कि दो तरह की धाराएं हैं। एक वो है जो इंडिया है और दूसरा वो है जो भारत है। तो भारत और बनाम इंडिया के बीच का जो स्ट्रगल है, बीच की जो खाई है, उसे पाटने की कोशिश होनी चाहिए। संविधान के दायरे में रहकर ही सब कुछ संभव है। और संविधान की बात करने से पहले संपूर्ण संविधान सभा, संविधान के निर्माण करने वाली जो सभा थी, चाहे उसमें राजेंद्र बाबू रहे हों, सच्चिदानंद सिन्हा रहे हों या बाबा साहब भीमराव अंबेडकर रहे हों, सारे लोग जितने लोग उसमें शामिल थे, सबों की कंट्रीब्यूशन जो है वो सबसे बहुत महान है, प्रशंसनीय है। तो ये भारत और इंडिया के बीच जो कश्मकश चल रही है, एक डिजिटल की तरफ बढ़ रहा है, दूसरा तरफ भुखमरी की भी बातें देखने सुनने को मिल जाती है, दो वक्त की रोटी नसीब नहीं होती है, तो वो भी अधिकार है। तो ये सारे अधिकार सब लोगों को प्राप्त हो, जागरूकता बढ़े, और जागरूकता शिक्षा से ही संभव है। शिक्षा का मतलब ये नहीं कि बहुत सारी बड़ी बड़ी डिग्रियां हमारे पास हो जाए। अगर डिग्रियां ही सब कुछ होती तो स्थिति ये देखी जाती है कि 12वीं क्लास पास करके जो आर्मी में जाता है वो जान देने के लिए तैयार रहता है, और जो बड़ी बड़ी डिग्रियां लेकर बैठते हैं, जिसे हम अपना रहनुमा चुनते हैं, 5 साल में क्या क्या कारनामे करके दिखाते हैं, 1.76 लाख करोड़ का स्कैम हो जाता है, तो वो शिक्षा नहीं है। डिग्रियां छोटी ही हो लेकिन देश के लिए मर मिटने का जज्बा अगर हो तो उसे हम ज़्यादा महान मानेंगे। ऐसी स्थिति को अगर देश के बच्चे बच्चे में डाला जाए, संस्कार में डाला जाए, पीढ़ी दर पीढ़ी वो हस्तांतरित होता जाए, तो मुझे लगता है देश के प्रति बहुत अच्छी बात होगी।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। और दर्शकों, हम यहाँ पर इस चर्चा में मुख्य रूप से इसी बात पर केंद्रित थे कि संविधान की जानकारी आम लोगों तक सरल भाषा में, सरल रूप में, आसान तरीके से अगर पहुंचती है तो निश्चित रूप से उसका फायदा आम जनता को ही होगा। और समग्र विकास की जब बात होती है तो समग्र विकास तभी संभव है जब हर व्यक्ति को अपने अधिकार पता हो, कर्तव्य पता हो, और इन अधिकारों और कर्तव्यों की जानकारी संविधान के माध्यम से ही, संविधान को जानकर, उसे पढ़कर, समझकर ही हमें मिल सकती है। और इसीलिए जितना आसान तरीके से हम उसे समझ पाए, कोशिश करें आम जनता को, हर व्यक्ति को इस संविधान की जानकारी पहुंचाएं और उन्हें उनके अधिकार, कर्तव्य बताएं।
स्वतंत्रता को बल देता है, समता न्याय का फल देता है। स्वतंत्रता को बल देता है, समता न्याय का फल देता है, जिसकी बदौलत भारत देश को मिला यहाँ सम्मान है। भारत का संविधान है, भारत का संविधान है, भारत का संविधान है, भारत का संविधान है। स्वतंत्रता को बल देता है, समता न्याय का फल देता है, जिसकी बदौलत भारत देश को मिला यहाँ सम्मान है। भारत का संविधान है, भारत का संविधान है, भारत का संविधान है, भारत का संविधान है। जो भी यहाँ पैदा होता है भारत माँ का लाल है, संविधान में इन बातों का रखा देखो ख्याल है। जो भी यहाँ पैदा होता है भारत माँ का लाल है, संविधान में इन बातों का रखा देखो ख्याल है। कोई मरे ना भूख प्यास से, इसका प्रावधान है। भारत का संविधान है, भारत का संविधान है, भारत का संविधान है, भारत का संविधान है। शिक्षा मिले यहाँ सब बच्चों को, ये उनका अधिकार है। मूलभूत अधिकारों का भी संविधान ही आधार है।
शिक्षा मिले यहाँ सब बच्चों को, ये उनका अधिकार है। मूलभूत अधिकारों का भी संविधान ही आधार है। जात धर्म का भेद नहीं है, सबको न्याय समान है। भारत का संविधान है, भारत का संविधान है, भारत का संविधान है, भारत का संविधान है। इसके रचयिता भीमराव का सपना कितना अच्छा है, उनकी नजर में कोई यहाँ पर ना ऊंचा ना नीचा है। इसके रचयिता भीमराव का सपना कितना अच्छा है, उनकी नजर में कोई यहाँ पर ना ऊंचा ना नीचा है। बड़ी शान से स्वाभिमान से बनते पंत प्रधान है। भारत का संविधान है, भारत का संविधान है, भारत का संविधान है, भारत का संविधान है। संविधान को पढ़ के समझना सबकी जिम्मेदारी है। संविधान ने ही हम सबकी देखो दुनिया संवारी है।
संविधान को पढ़ के समझना सबकी जिम्मेदारी है। संविधान ने ही हम सबकी देखो दुनिया सवारी है। संविधान ही भारत देश की जीवन ज्योत और प्राण है। भारत का संविधान है, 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 भारत का संविधान है।